चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं चालान के चक्कर की। जब आप कोई ट्रैफिक नियम तोड़ते हैं तो आपका चालान कटता है। ये तो बहुत सामान्य सा नियम है, ये आपको भी पता है, हमें भी पता है। लेकिन ये नियम थोड़ा तब अजीब हो जाता है जब साल दो हज़ार सत्रह का चालान दो हज़ार बाईस में मिले, साल दो हज़ार अठारह का चालान दो हज़ार बाईस में मिले। ऐसा हो रहा है, ranchi में हो रहा है और अब लोग परेशान हैं। सालों साल पुराना चालान भरे कैसे?
जो मर गया उसका भी चालान, जो बिक गया उसका भी चालान, एक साल पुराना चालान, दो साल पुराना चालान, तीन साल पुराना भी चालान। ट्रैफिक पुलिस का बीस करोड़ बकाया, अब वसूलने की कवायद में जुटी पुलिस। चालान चालान चालान। काउंटर पर खड़े ये लोग बड़ी दुविधा में, इनको चालान जो भरना है, लेकिन ये चालान आज का नहीं है। किसी का चालान दो हज़ार उन्नीस का है, किसी का उससे भी पहले का है। मोबाइल पर मैसेज आ रहा है कि आपका चालान बाकी है। अब दिक्कत यह है कि किसी ने गाड़ी बेच दी, कोई तो अब इस दुनिया में है ही नहीं। ऊपर से काउंटर पर कहा जा रहा है कि चालान ऑनलाइन जमा कर लीजिए, और ऑनलाइन सिस्टम तो माशाअल्लाह है।
बारह छः दो हज़ार उन्नीस का चालान है और दो चालान आया, दोनों में एक ही फ़ोटो है, लेकिन अलग अलग डेट में आ गया सौ सौ रुपये एक सप्ताह का आगे पीछे।
हाँ, मैंने कितना साल पहले आया है?
ये अढ़ाई साल पहले का लगभग है। आज दो हज़ार उन्नीस छः में है और आज दो हज़ार बाईस है।
तो पाया तो क्या आपको लगा?
हाँ, क्या लगा है मतलब इसमें क्या ही बोल सकते हैं यहाँ पर कि दो अढ़ाई साल पहले का चालान अभी मिल रहा है हमको, तो उसमें पता नहीं कि कौन कितना ट्रैफिक टूटा है, मतलब कहीं पर भी किसी का भी चालान आ जाएगा अब तो।
तो है यहाँ पर क्या है, रिकॉर्ड है?
अब पता नहीं, अब यहाँ रिकॉर्ड तो नहीं है, बोलते हैं मोबाइल में आपका दिख रहा है, बस मोबाइल से जमा कर दीजिए।
अच्छा, मैंने यहाँ रिकॉर्ड नहीं है।
हाँ, नहीं है अब यहाँ पर जो हमको बोलेंगे आप दिखाइए तभी आपका जमा करेंगे, मतलब मोबाइल हमको दिखा के करना है यहाँ जमा कि हाँ आपके पास आया है तो ठीक है।
थोड़ा सा आप देखिए बाहर तो दिखाइए जरा सा स्क्रीन पर।
पवन का चालान तो जमा हो गया, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बस काउंटर पर खड़े खड़े परेशान हो जाते हैं और उनका चालान जमा नहीं हो पाता।
फिर से लोगों को रिमाइंड करा रहे हैं कि आप अपना चालान जमा करें और अगर चालान आप नहीं जमा करेंगे तो आप पर लीगल एक्शन लिया जा सकता है।
डी एस पी बताते हैं कि चालान दो हज़ार उन्नीस से नहीं दो हज़ार सत्रह से ही बाकी हैं, उनको याद दिलाया जा रहा है। विभाग का बीस करोड़ रुपए का चालान बकाया है भाई, तो इसको वसूल तो करना ही है ना।
लोगों का चालान पेंडिंग है। लगभग अभी भी ranchi यातायात पुलिस के पास विगत तीन चार साल का लगभग बीस करोड़ के आसपास पैसा पेंडिंग है।
लोगों को तीन तीन चार चार साल पुराने ट्रैफिक चालान का एस एम एस आ रहा है। विभाग का कहना है कि एक रिमाइंडर एस एम एस है, क्योंकि पहले कुरियर से सूचना भेजने का सिस्टम हुआ करता था, लेकिन उसको बंद कर दिया गया है। ऑनलाइन सिस्टम भी अक्सर ख़राब रहता है। तो आप बता सकते हैं, समझ सकते हैं कि ऐसे में लोग तीन तीन चार चार साल पुराने चालान को जमा करने के लिए वापस ranchi आए। कैमरामैन कुणाल के साथ में शहनवाज अख्तर, news eleven Bharat, Ranchi.
और चलिए हमारे साथ सहयोगी अंजनी जुड़ चुके हैं, सीधे उनका रुख कर लेते हैं। अंजनी, ये चालान का चक्कर जिसमें लोग बस उलझ ही रहे हैं, आप ये समझिए कि जो दो हज़ार सत्रह के मामले हैं, जो हजार दो हज़ार अठारह के मामले हैं, वो अब दो हज़ार बाईस में चालान भरेंगे, और वो भी कैसे? ऑनलाइन। और आप ये सारे सिस्टम जानते हैं कि ऑनलाइन यहाँ पर चालान भरने अगर आप पहुंचे हैं तो फिर कितनी फजीहतें हैं। तो ये चक्कर कब तक काटना पड़ेगा? और ये तो बहुत लंबा चक्कर।
देखिए, शहनवाज भाई की जो रिपोर्ट है कहीं ना कहीं ये ज़रूर बता रही है आ, कि पुलिस का जो विभाग है, जो ट्रैफिक विभाग है, आ, कहीं ना कहीं अपने आप को अपडेट नहीं कर पाया है। और बताइए, दो हज़ार सत्रह से वो चिट्ठी लिख रहे हैं, कुरियर भेज रहे हैं, तो लोगों को कुरियर तो मिल भी नहीं रहा है। और उसके बाद एस एम एस से मतलब वार्निंग मैसेज आ रहा है, मतलब आपको चालान जमा करना। आ, तीन साल चार साल पुराना चालान जो है, आ, फाइन जो है उसके मैसेज आ रहे हैं। तो ये ज़रूर बताता है कि ट्रैफिक सिस्टम जो है वो अपने आप को अपग्रेड नहीं कर पाया। और लोग जब जमा करने जा रहे हैं तो वहाँ रिकॉर्ड बताया जाता है कि आपका यहाँ नाम दर्ज नहीं है, आप ऑनलाइन जाइए। ऑनलाइन यदि आप जा रहे हैं तो वहाँ वो बहुत प्रॉपर व्यवस्था नहीं है।
जी।
तो हमें लगता है कि ट्रैफिक विभाग जो है तमाम चीज़ों को लेकर अपग्रेडेशन करना चाहिए, बेहतर करना चाहिए कि कोई भी कहीं से भी सहज रूप से फाइन जो है वो मतलब डिपॉजिट कर सके, क्योंकि फाइन कटने के बाद तमाम लोग चाहते हैं कि फाइन जल्दी से जल्दी जमा कर दिया जाए। लेकिन हमें लगता है कि जिस तरह से व्यवस्थाएं हैं उसे और बेहतर करने की ज़रूरत है। बीस करोड़ का मामला है, कोई छोटा मोटा मामला नहीं है। और हमें लगता है कि ये तमाम जो बीस करोड़ है वो पेंडिंग है। तो ये ये जाहिर सी बात है कि ये बता रहा है कि जिनका चालान कटा है उनके तक जो है मैसेज या चिट्ठी नहीं पहुंच रही है। यदि कोई कुरियर से चिट्ठी पहुंचता है तो, तो तुरंत लोग पहुंचते हैं जमा करने के लिए, लेकिन तीन साल चार साल ये एक व्यवस्था है। देखिए, इसमें एक दो तीन महत्वपूर्ण बातें हैं कि जो ट्रैफिक सिस्टम का जो विभाग है वहाँ कहीं ना कहीं लगता है कि जो कर्मचारियों की संख्या संख्या जो है वो कम है, क्योंकि मान लीजिए फाइन ज़्यादा कटा हुआ है, संख्या उसकी ज़्यादा है, तो वो धीरे धीरे करके ही भेजेगा।
हम्म हम्म
लेकिन आप बड़े शहरों में जाएंगे, महानगर में आरती, तो वहाँ आपको दस से पंद्रह मिनट में जो है वो आप कहीं पे ट्रैफिक सिग्नल जंप करते हैं या कहीं स्पीड आप ज़्यादा आपकी गाड़ी की रहती है तो आपको चार से पाँच मिनट के अंदर जो है तमाम चीज़ें आपको मैसेज आ जाएंगी, आपको वार्निंग भी आ जाती है। तो ये व्यवस्था करनी चाहिए। jharkhand ट्रैफिक विभाग को एक बार बड़े महानगरों का भी अवलोकन करना चाहिए ताकि व्यवस्था, ट्रैफिक व्यवस्था को कैसे बेहतर किया जाए, चालान कटने के बाद कैसे लोग बहुत सहज रूप से जमा कर सकें।
हम्म हम्म
ये हो गई चालान की बात। आप पूरे शहर में आप घूमेंगे, ट्रैफिक पुलिस जो है कहीं ना कहीं फाइन काटने में आ, थोड़ी भी देरी नहीं करती है, आ, चाबी भी निकालने में थोड़ी भी देर नहीं करती है।
जी जी जी।
आ, जैसे आपने हेलमेट नहीं पहना है तो आपके साथ ऐसा व्यवहार होता है जैसे आपने कोई आ, बड़ा क्राइम किया। लेकिन पूरे शहर में आप घूमेंगे आरती तो कहीं पर भी आपको जेब्रा क्रॉसिंग प्रॉपर नहीं दिखेगा एक, और जहां गाड़ियों का पड़ाव होना चाहिए रेड सिग्नल में, वहां आपको स्टॉप लिखा होना चाहिए।
हम्म हम्म जी।
आप पूरे शहर में घूमेंगे तो इक्का दुक्का जगह को छोड़ करके आपको कहीं पर भी ये चीजें दिखाई नहीं देंगी।
हम्म हम्म
तीसरी बात है जो आ, जो सिग्नल लाइट है वो भी कहीं कहीं प्रॉपरली काम नहीं करता है, जिसका मैं एक उदाहरण देता हूँ। आप लालपुर चौक पहुंचेंगे, मान लीजिए आप थड़पखना से आपको कोकर जाना है तो आप स्टॉपेज में खड़े हैं और जब सिग्नल जब ऑन होता है तो चारों दिशा का सिग्नल ऑन हो जाता है।
हम्म
सिग्नल ऑन होना चाहिए जो थड़पखना से जिसे कोकर जाना है या थड़पखना से जिसे कचहरी जाना है, थड़पखना से जिसे डंगरा टोली की तरफ मुड़ना है, तो तीन रास्ते एक साथ खुलेंगे। लेकिन वहाँ एक्सपर्ट हैं हमारे, लगता है ट्रैफिक विभाग के तमाम लोग, कि वहाँ सभी रास्ते खुल जाते हैं और वहाँ दुर्घटना की चांसेस बढ़ जाती है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं। आप फाइन काटे, कोई नियम का उल्लंघन कर रहा है फाइन जरूर कटना चाहिए, लेकिन पूरे शहर में ट्रैफिक व्यवस्था, जेब्रा क्रॉसिंग और तमाम तरह के जो मापदंड हैं वो कहीं ना कहीं शहर में नजर नहीं आता है। तो और देखिएगा पूरे कोरोना काल में जो है ranchi ट्रैफिक पुलिस जो है सबसे ज़्यादा फाइन काटी थी और हमें लगता है कि पूरे प्रदेश में जहां चौबीस ज़िले हैं वहां ranchi जिला से सबसे ज़्यादा फाइन कटा था। लोग उल्लंघन किए हैं, नियम का उल्लंघन करेंगे फाइन कटेगा, लेकिन आपको तमाम ट्रैफिक सिस्टम को जो है, ट्रैफिक व्यवस्था को जो है आपको प्रॉपर करना, तो ये तमाम जो चीजें हैं कहीं ना कहीं ट्रैफिक विभाग को।
चलिए। हम्म मतलब एक तरफा कार्रवाई, एक तरफा कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। अगर आप अगर आप नियम कानून लगा रहे हैं तो उस हिसाब से फैसिलिटीज भी अवेल होनी चाहिए। अगर आप ट्रैफिक सिस्टम अगर बढ़िया से लागू करते हैं, फैसिलिटीज अगर आपकी प्रॉपर रहेंगी, उसके बाद अगर ये ट्रैफिक जो रूल्स अगर वायलेशन होता है तो उसके बाद चालान अगर कटता है तो लोग भी इजीली वो चालान पे करेंगे ये सोचकर कि उन्होंने जो सुविधाएं मिली उसे अवेल नहीं किया, उन्होंने जंप किया है, रेड लाइट जंप किया है, तो उन्हें वो चालान भरना चाहिए। तो ये दोनों तरफ से ये बातें सामने होनी चाहिए, एक तरफा कार्रवाई नहीं हो सकती है। और इसलिए ये जो चालान का चक्कर है, अगर ऐसा चलता रहा तो फिर लोग चक्कर ही काटते रह जाएंगे दफ्तरों के और चालान भरने के। बहुत बहुत शुक्रिया अंजनी हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।